हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के नए वीडियो में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम Class 12th में पृष्ठ रसायन चैप्टर पढ़ा रहे थे, तो ये हमारा Part 2 है। तो देखिए, हमने आपको पिछले क्लास में ये बता दिया था कि प्रारंभिक विचारधारा के अनुसार विलयन कितने प्रकार के होते हैं और आधुनिक विचारधारा के अनुसार विलयन कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे चैप्टर की ओर। तो आप क्या हेडिंग डालेंगे, द्रव स्नेही कोलाइड। जो भी आपने दोनों विचारधाराएं लिखी थी उसके बाद यही हेडिंग पड़ेगी, द्रव स्नेही कोलाइड। अब देखिए यहाँ पर हेडिंग का नेम है द्रव स्नेही कोलाइड। अब देखिए द्रव का मतलब क्या होता है, पानी होता है, और स्नेह का मतलब प्रेम से। और कोलाइड के बारे में भी हमने आपको बताया था, जो भी गाढ़े विलयन होते हैं जैसे कि सरेस है, लेई है और ये हमारा ग्लू है, ये सब किसमें आते हैं, कोलाइड ये कहलाते हैं क्योंकि ये गाढ़े होते हैं। तो जो कोलाइड के बारे में भी हमने आपको बताया था, तो जो भी ऐसे विलयन होंगे जो पानी के साथ आसानी से कोलाइडी बना लेंगे, कोलाइड विलयन बना लेंगे, वो क्या कहलाएंगे, द्रव द्रव स्नेही कोलाइड। देखिए स्नेह का मतलब क्या है, आसानी से मतलब प्रेम से अपने आप घुल जाएंगे उनके साथ। और इसके बाद हमने आपको पढ़ाएंगे द्रव विरोधी कोलाइड, तो वो आसानी से द्रव के साथ नहीं मिलेंगे, वो कहलाएंगे द्रव विरोधी। तो पहले तो आप ये जान लीजिए कि द्रव स्नेही कोलाइड क्या होते हैं। यहाँ पर जैसा कि हमने लिख रखा है कि वे विलयन जो द्रव के साथ आसानी से कोलाइडी विलयन बना लेते हैं, द्रव स्नेही कोलाइड कहलाते हैं। इसका मतलब ये है जो पानी है, पानी के साथ आसानी से मिल जाएंगे और कोलाइडी विलयन बना लेंगे। स्नेही है तो यानी आसानी से मिल जाएंगे, तो वो क्या कहलाएगा, हमारा द्रव स्नेही कोलाइड कहलाएगा। यहाँ पर देखिए हमने एग्जाम्पल में लिखा है कि गोंद, ग्लू, सरेस। सरेस के माने हमने आपको बताया था, सरेस को हम लेई बोलते हैं, जो चिपकाने के काम आती है, आटे की बनती है। तो आशा करते हैं कि आपको ये द्रव स्नेही कोलाइड समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इसका अगला पार्ट है द्रव विरोधी कोलाइड। देखिए द्रव स्नेही था यानी आसानी से बना ले रहे थे कोलाइडी विलयन, लेकिन यहाँ पर अब क्या है, द्रव विरोधी कोलाइड। क्या हेडिंग आप उसके बाद डालेंगे, द्रव विरोधी कोलाइड। वे कोलाइड, ऐसे कोलाइड जो द्रव के साथ आसानी से कोलाइडी विलयन नहीं बनाते हैं, वो क्या कहलाते हैं, द्रव विरोधी कोलाइड कहलाते हैं। तो द्रव विरोधी कोलाइड क्या होंगे, जो आसानी से नहीं बनाएंगे कोलाइडी विलयन, वो क्या कहलाएंगे, द्रव विरोधी कोलाइड। और जो बना लेंगे वो क्या कहलाएंगे, द्रव स्नेही कोलाइड। यहाँ पर देखिए हमने एग्जाम्पल लिखा है कि सभी धातुओं के क्लोराइड, सल्फाइड। देखिए आज हमने आपको कितना पढ़ाया, द्रव स्नेही कोलाइड, और दूसरा हमने आपको पढ़ाया द्रव विरोधी कोलाइड। स्नेही का मतलब जो आसानी से कोलाइडी विलयन बना लेंगे द्रव के साथ मिलकर, वो क्या कहलाएंगे, द्रव स्नेही। और द्रव विरोधी कोलाइड वो जो आसानी से कोलाइडी विलयन नहीं बनाएंगे द्रव के साथ, वो क्या कहलाएगा, द्रव विरोधी कोलाइड। हमने दोनों के आपको एग्जाम्पल भी बता दिए हैं। आशा करते हैं कि दोनों कोलाइडें आपको समझ में आई होंगी। और जैसे कि यहाँ पर द्रव स्नेही कोलाइड है, ये आसानी से कोलाइडी विलयन बना लेते हैं, तो इसमें कोई भी विधि की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन ये जो द्रव विरोधी कोलाइड है, इसको बनाने के लिए कुछ विधियों की ज़रूरत पड़ेगी, तो उनके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, क्योंकि अगर इसमें बताएंगे तो काफ़ी वीडियो लंबी हो जाएगी। तो द्रव विरोधी कोलाइड बनाने के लिए हमें कुछ विधियों का यूज़ करना पड़ेगा, उसके बा-, उसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। आशा करते हैं ये दोनों आपको समझ में आई होंगी जो भी हमने आपको बताया है। फिर मिलेंगे इनकी विधियों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।